नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ कि karewas क्या होते हैं, karewas क्या होता है, जो कि अभी हाल ही में MPPSC में पूछा गया है। तो उसको थोड़ा हम जड़ से समझते हैं। तो यह है कि हिमालय पर्वतमाला में भी अनेक क्षेत्रीय विभिन्नताएं हैं। तो जैसे कि आप जानते होंगे कि हिमालय को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है। पहली है बृहत हिमालय, फिर है मध्य हिमालय, फिर है शिवालिक। लेकिन इसका विभाजन केवल इतना ही उपयुक्त नहीं माना गया, इसका विभाजन ऐसे में भी किया गया है, जैसे कि ये हमारा भारत है, तो इसको हमने कश्मीर हिमालय बोला, जैसे कि यहाँ पर लिखा है कश्मीर व उत्तरी पश्चिमी हिमालय, हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय, फिर दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, इसको दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय बोला है। फिर अरुणाचल हिमालय, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश पड़ता है वो हिमालय। फिर पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत, <clears throat> ये पूर्वी पहाड़ियाँ और पर्वत। तो हिमालय कुछ ऐसा होता हुआ ऐसा जा रहा है। तो हम जानते हैं कि karewas की ओर बढ़ते हैं हम। सबसे पहले यहाँ पर है कश्मीरी या उत्तरी पश्चिमी हिमालय। तो यह है कश्मीरी या उत्तरी पश्चिमी हिमालय। तो ये आपको मैप दिख रहा होगा, इसमें आप दो तीन चीज़ें पहले देख लीजिए। यह है पीर पंजाल, यह है जास्कर, यह है ग्रेट हिमालय, यह है लद्दाख और यह है काराकोरम। ठीक है, और हम आगे बढ़ते हैं। कश्मीर हिमालय में अनेक पर्वत श्रेणियाँ हैं, जैसे काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। कश्मीर हिमालय का उत्तरी पूर्वी भाग जो बृहत हिमालय और काराकोरम श्रेणियों के बीच स्थित है। ये रहा हमारा ग्रेट हिमालय और ये रहा हमारा काराकोरम। तो इसके बीच जो स्थित है वो ठंडा मरुस्थल है, एक ठंडा मरुस्थल है। बृहत हिमालय और पीर पंजाल के बीच विश्व प्रसिद्ध कश्मीर घाटी और डल झील है। ये रहा पीर पंजाल, ये रहा बृहत हिमालय, इसके बीच कश्मीर घाटी, इस क्षेत्र को कश्मीर घाटी बोलते हैं, और यहीं पर डल झील स्थित है। ठीक है, हम karewas पे आने वाले हैं। दक्षिण एशिया की महत्वपूर्ण हिमानी नदियाँ मतलब कि ग्लेशियर्स बल्टोरो और सियाचिन इसी प्रदेश में है। यहाँ पर आपको दिखेगा ये काराकोरम में ही है सियाचिन और यहीं पर है बल्टारो। थोड़ा जूम करके देखना पड़ेगा। ठीक है, अब अगली बात आती है कि कश्मीर हिमालय में करेवा के लिए प्रसिद्ध है। कश्मीर जो हिमालय है, हिमालय करेवा के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ जाफरान की खेती की जाती है। अब जाफरान क्या है? जाफरान एक केसर की लोकल वैरायटी है, मतलब केसर की वहाँ की एक लोकल प्रजाति है। और हम जानते हैं करेवा क्या होता है। तो करेवा जो है वो कश्मीर हिमालय में जो क्षेत्र है, यहाँ पर एक क्षेत्र है जो कि जैसे हिमानी होती है ना, बर्फ़ की नदियाँ, उनके द्वारा जो चिकनी मिट्टी लाई जाती है उससे एक उपजाऊ क्षेत्र बनता है। तथा वो कुछ हिमोड़ यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं मोरेन, यानी कि कूड़ा करकट जो हिमानी नदियाँ लेके आती हैं उस क्षेत्र को करेवा कहते हैं। तो यहाँ पर आप पढ़ लेंगे।
कि कश्मीर हिमालय में अनेक दर्रे जैसे करेवा, हिमनद, चिकनी मिट्टी और दूसरे पदार्थों के हिमोड़ पर मोटी परत के रूप में जमा हुआ ये करेवा है। तो करेवा के बारे में हमने दो बातें जान ली। करेवा एक तो कश्मीर हिमालय में, और करेवा में जाफरान यानी केसर की प्रजाति की खेती की जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर आगे भी पढ़ सकते हैं कि हिमालय में जोजिला दर्रा जो है वो पीर पंजाल में है। बृहत हिमालय में जोजिला मतलब ग्रेटर हिमालय जो है उसमें जोजिला दर्रा है। पीर पंजाल में बनिहाल दर्रा है। जास्कर श्रेणी, ये रही जास्कर श्रेणी, तो जास्कर श्रेणी में फोटूला दर्रा है और लद्दाख श्रेणी में खारदुंगला दर्रा है। लद्दाख श्रेणी ये रही, लद्दाख श्रेणी में खारदुंगला दर्रा है। और आगे भी यहाँ पर लिखा है जैसे कि महत्वपूर्ण लवण झील डल और वुलर झील इसी क्षेत्र में है। पंगांगसो और सोमुरी लवण झील इसी में है। यहाँ पर कुछ प्रसिद्ध तीर्थ स्थल जैसे कि वैष्णो देवी, अमरनाथ गुफा और चरारे शरीफ भी यहीं स्थित हैं। तो ये हो गया कश्मीर हिमालय। तो यहाँ से करेवा हमने नोटिस किया, करेवा क्या है और करेवा में जाफरानी खेती होती है। तो अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं जो UPSC और MPPSC में पूछे गए हैं। ये रहा MPPSC 2020 में जो हुई है उसका क्वेश्चन कि हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है। तो ये गलत है, इसका सही आंसर है उत्तर पूर्वी हिमालय, सॉरी कश्मीर हिमालय। ठीक है, कश्मीर हिमालय। अगली बात, एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, ये UPSC का क्वेश्चन है। UPSC में थोड़ा अलग तरीके से पूछते हैं। Consider the following statement with respect to karewas. तो यहाँ पर है पहला, karewas formation can be found in Himachal Himalaya, मतलब ये करेवा जो फॉर्मेशन है वो हिमाचल हिमालय में पाई जाती है। दूसरा स्टेटमेंट है karewas are known for its apple orchards, terrace farming and jhum cultivation. ये karewas जो क्षेत्र है वो एप्पल ऑर्कार्ड्स की खेती और झूम कल्टीवेशन मतलब ये आग लगा कर पर खेती करते हैं, वो वाली खेती के लिए जाना जाता है। तो इसमें which among the statement is are correct, क्या पहला अकेला सही है, क्या दूसरा अकेला सही है, क्या पहला और दूसरा दोनों सही है, या फिर ना तो एक और ना दो। तो इसका सही आंसर यही है, क्योंकि हमको पता है करेवा जो है वो कहाँ पाया जाता है, कश्मीर हिमालय में, तो ये गलत है। और करेवा में जाफरानी खेती होती है जो कि एक जाफरानी खेती होती है जो कि एक प्रकार का केसर है, सेफ्रॉन है। तो यहाँ पर आप मैंने आपको अच्छे से karewas बता दिया है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।